अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's Kitchen. तो आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार सी Soft, स्पंजी और Fluffy Banana Bread की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Banana bread बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे दो बड़े साइज़ के कम्प्लीटली पके हुए Soft बनाना। छोटे साइज़ के हों तो आप तीन भी ले सकते हैं। और इस रेसिपी के लिए बनाना थोड़े से एक्स्ट्रा पके हुए और ज़्यादा Soft होने चाहिए। तो मेरे पास यहाँ पर जो बनाना है वो पके हुए तो हैं, लेकिन एक्स्ट्रा पके हुए और Soft नहीं हैं, इसलिए हम इनको एक मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। तो माइक्रोवेव करने के बाद आप देखें बनाना बहुत ही Soft हो गए हैं और इन्हें मैश करना भी बहुत इजी हो गया है। तो अब इनको इस तरह से एक कांटे की मदद से अच्छे से मैश करके इनका पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरह से इनको मैश करके एक साइड पे रख देंगे। और अब हम Banana Bread का बैटर तैयार करेंगे। यहाँ पर हम एक बॉल में लेंगे वन थर्ड कप मक्खन। वेट में मेजर करें तो सेवेंटी फाइव ग्राम है। इसमें ऐड करेंगे एक cup brown sugar. इसकी जगह पर आप रेगुलर white sugar का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एक मिनट के लिए इसको इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे। चीनी और मक्खन अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो फिर इसमें शामिल करेंगे वन फोर्थ कप मिल्क। अब इन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरह से कम से कम पाँच से छः मिनट तक बीट करेंगे। चार पाँच मिनट तक बीट करने के बाद इसमें शामिल करेंगे एक चाय का चम्मच दालचीनी का पाउडर और तीन से चार मिनट तक इसको दोबारा से बीट करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको दोबारा से तीन चार मिनट तक बहुत अच्छे से बीट कर लिया है। अब इसमें हम शामिल करेंगे दो अंडे और मैश किए हुए बनाना। अब इसको हम इतनी देर तक बीट करेंगे जब तक कि तमाम चीज़ें बहुत अच्छे से कंबाइन हो जाएं। तो तमाम चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें हम शामिल करेंगे ड्राई INGREDIENTS और इन्हें छान कर ऐड करेंगे। तो स्ट्रेनर में डालेंगे दो कप मैदा और इसी के साथ इसमें शामिल करेंगे दो चाय के चम्मच baking powder, आधा चाय का चम्मच baking soda, one fourth teaspoon salt. तो ड्राई INGREDIENTS को हम दो तीन बैचेस में डिवाइड करके बैटर में ऐड करेंगे और साथ ही साथ बीट करके इसको मिक्स भी करते रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो तीन पोर्शन में डिवाइड करके मैदे को बैटर में ऐड किया है और साथ ही साथ बीट करके बहुत अच्छे से मिक्स भी कर लिया है। अब इसमें शामिल करेंगे आधा कप क्रश किए हुए अखरोट और इसे सिर्फ इतना सा ही बीट करेंगे कि अखरोट बैटर में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो अखरोट यहाँ पर बैटर में बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं और अब हमारा Banana Bread का बैटर भी तैयार हो गया है। एक बार रबर स्पैचुला से भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब इस बैटर को हम डाल देंगे ब्रेड मोल्ड में, जिसे मैंने मक्खन से बहुत अच्छे से ग्रीस करके इसमें बटर पेपर भी लगा लिया है और मोल्ड के नीचे फॉयल पेपर लगाकर इसे अच्छे से सिक्योर भी कर दिया है ताकि बेकिंग के दौरान बैटर मेल्ट होकर बाहर ना निकले। ब्रेड मोल्ड ना हो तो आप इसकी जगह पर लोफ पैन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बैटर डालने के बाद अब इसके ऊपर डाल देंगे क्रश किए हुए अखरोट और Banana bread को अब बेक करने के लिए रखेंगे प्री हीटेड अवन में 180 सेल्सियस पर एक घंटे के लिए। बेकिंग का टाइम और टेम्परेचर आपके अवन की परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी हो सकता है, तो इसलिए साफ नाइफ़ या वुडन स्टिक से चेक करके Banana bread को अवन में से निकालें। तो यहाँ पर देखिए वुडन स्टिक बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि हमारी ब्रेड बहुत अच्छे से बेक हो गई है। बेक करने के लिए आप अवन की बजाय पतीले का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की Soft और Fluffy ब्रेड तैयार हुई है। ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी के साथ साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।